आज हम लोग कुछ नया कुकिंग सीखेंगे, जिसमें से सीखने वाले हैं पनीर डोसा मसाला वाला कैसे बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। हेलो फ्रेंड, मैं प्रियंका PRIYANKA DCV YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग को दिल से शुक्रिया था मुझे इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए और अपना इंपॉर्टेंट टाइम देके मेरा वीडियो देखने के लिए। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग जानेंगे कि डोसा कैसे बना सकते हैं। बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम होता है, नॉन स्टिक का तवे पर डोसा बनाएँगे, लोहे के तवे पर डोसा बनता नहीं है। तो चलिए आज आपका ये भी प्रॉब्लम सॉल्व कर देते हैं। तो डोसा बनाने के लिए हमें चाहिए रेगुलर इस्तेमाल में जो चावल खाते हैं ना, वो जो नॉर्मल चावल होता है। तो आपको तीन कप चावल लेना है और एक कप लेना है उड़द का दाल और सबको एक ही साथ आपको मिक्स कर देना है। और इसमें डालेंगे दो चम्मच दाल, चने का दाल जो होता है, उसके बाद थोड़ा सा मेथी दाना डालेंगे। अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद इसका जो जितना भी गंदा पानी होगा ना, वो निकल जाएगा। और इसको हमें भिंगा के रखना है रात भर के लिए। तो मेथी दाना आप थोड़ा ही सा डालिएगा, ज़्यादा आपको बिल्कुल भी नहीं डालना है। एक छोटी वाली चम्मच का आधा चम्मच डालना है। तो ये देखिए, पानी से पहले इसको अच्छे से साफ कर लेते हैं। और ये होता है ना कि डोसा हमारा बनता नहीं है, चिपचिपा बन जाता है या तावे पे चिपक जाता है, उसको हम कैसे निकालें, क्रंची डोसा नहीं बनता, कलर नहीं आता है डोसा का। ये बहुत सारा मुझे कमेंट आता है कि डोसा बनाने का परफेक्ट कंप्लीट वीडियो आज आप लोग के साथ शेयर कर रहे हैं कि एक ही बार में आप परफेक्ट डोसा बनाइएगा। रात भर भीगने के लिए छोड़ दिए थे। भीगने के बाद हमारा चना दाल और आप देख सकते हैं उड़द का दाल और चावल कितने अच्छे से फूल गया है। इसमें से पहले थोड़ा सा निकालेंगे और उसे रुक रुक के मिक्सी को जार को चलाते हुए पीस लेंगे। और इस तरीके का पतला पेस्ट आपको ना ज्यादा पतला बनाना, ज्यादा गाढ़ा बनाना, इस तरह से मीडियम थिकनेस आपको रखना है डोसे का। फिर से उसी में थोड़ा सा जो चावल बचा हुआ है वो डाल देंगे और धीरे धीरे मिक्सी को रुक रुक के चला के पीस लेंगे। बिल्कुल महीन पीसना है हमें, दरदरा बिल्कुल भी नहीं पीसेंगे। और थोड़ा सा पानी डाल के इसको और भी अच्छे से पीस लेते हैं। तो सारा हम पीस के निकाल लिए और आपको ये दिखा देते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें इसका बेटर बनाना है डोसे का। आप इसे इडली और डोसा दोनों बना सकते हैं। अगर आप दोनों बनाना चाहते हैं तो इसी बेटर से आपका बन जाएगा। ये होता है कि जो इडली का बेटर होता है वो थोड़ा सा गाढ़ा होता है और डोसा वाला हल्का पतला होता है। इसमें हाथों से अच्छे से इसको फेंट देंगे ताकि इसमें जो है बहुत ही अच्छे से फ्लफी हो जाए और इससे जो है ना डोसा हमारा बहुत ही अच्छा बनता है। तो ये देखिए इस तरीके से फेंटने के बाद आपको रख देना है पूरा रात भर के लिए। अगर सर्दी का समय है तो इसको तौल से ढक के रखिए, गर्मी का समय है तो आप इसी तरह से रात भर के लिए छोड़।
रात भर के बाद
नेक्स्ट मॉर्निंग में चलिए देखते हैं कि हमारा डोसे का बटर कितना फूला है। तो ये देखिए कितने अच्छे से फूल गया है, क्वांटिटी भी डबल हो गया और इसमें ये देखिए कितने जाली पड़े हुए हैं ना। तो इसी तरीके से हमें डोसा का बैटर बनाना है। अब इसको फेंट लेंगे दो मिनट के लिए अच्छे से। फेंटने के बाद ये थोड़ा गाढ़ा हमें लगेगा तो थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेंगे। अगर इडली बनाना है तो इसी तरह से बनाइएगा, डोसा बनाना है तो थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा। अब डोसा के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। तो इसी तरीके का हमें डोसा का बैटर चाहिए। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे क्योंकि नमक हम नहीं डाले थे। अगर आपको जितना बनाना है डोसा उतना बैटर निकाल लीजिए, बाकी का जो बचा हुआ है उसे फ्रिज में स्टोर करके रख दीजिए। जब मन करे तब डोसा बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। और बिल्कुल एक एक बात बारीकी से आपके साथ शेयर कर रहे हैं ताकि आप परफेक्ट डोसा घर पे बना पाइए, वो भी लोहे के तवे पे। हम कोई नॉन स्टिक तवे पे नहीं बनाएँगे, हम लोग बनाएँगे लोहे के तवे पे। और आपको परफेक्ट कैसे बेटर रखना है तो इस तरीके से कच्ची वगैरह डालिएगा ना तो वो कोट होना चाहिए। अगर कोट हो रहा है तो समझिए कि बहुत ही परफेक्ट हमारा जो बेटर है उसमें ज्यादा पानी अब नहीं डालना है।
अब इसको फेंट के चलिए साइड में रखते हैं और चलते हैं बनाने की तरफ़। और यकीन मानिए, ये तरीका देखने के बाद ना हंड्रेड परसेंट आपका डोसा बहुत ही परफेक्ट बनने वाला है। पहले तवे रखेंगे, उसको गर्म होने देंगे, पूरा अच्छे से जब धुएंदार तवा गर्म हो जाएगा, इस पे पानी का छींटा डालेंगे और इसको एक कपड़े से पोंछ लेंगे। और पोंछने के बाद एक प्याज में थोड़ा सा सरसों का तेल लगा के इस तरह से तवे को ग्रीस कर लीजिए, फिर पानी डालिए और फिर से इसको पोंछ लीजिए। अब पोंछने के बाद क्या करेंगे कि टेम्परेचर बिल्कुल लो हो गया है तो अब इस पे हम डालेंगे बेटर अपना। बेटर डालेंगे तो इसे ये होगा कि चिपकेगा नहीं तो हमारा जो है तवे में ये चिपकेगा बिल्कुल भी नहीं। अगर यही आप तवा को गर्म नहीं करते और तुरंत ही डोसे का बेटर इस पे डाल देते तो वो चिपक जाता और डोसा हमारा अच्छे से उखड़ता नहीं। और ये देखिएगा जो तरीका हम आपको बताया ना, जब भी, भी आप ध्यान रखिए कि तवा बिल्कुल बहुत ज्यादा गर्म होना चाहिए। गर्म तवे को पहले अच्छे से गर्म करने के बाद उस पर पानी का छींटा डालिए, फिर तवा गर्म करिए, उस पर सरसों का तेल या रिफाइंड ऑयल लगाइए, फिर से तवा को गर्म करके उस पर पानी डालिए, उसके बाद बिल्कुल लो फ्लेम कर दीजिए और उसके बाद डोसे के बेटर को फैला दीजिए। फैलाने के बाद अब देखिएगा साइड से खुद ही ये अपने आप छोड़ने लगेगा। और यहाँ पे थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दिए और इसमें डाल देंगे मसाला। तो मसाला हम डोसे का कैसे बनाए थे वो पहले आपको साथ शेयर किए हैं, आप जाके वो वीडियो देख लीजिएगा। इसके बाद इसमें डाल देंगे पनीर। पनीर मसाला हम बना रहे हैं, पनीर masala dosa, तो इसलिए हम पनीर डाल रहे हैं। पनीर को इस तरह से आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं या पनीर का आप पीसेस डाल सकते हैं। और ये देखिए आया है ना बिल्कुल प्यारा सा कलर और थोड़ा सा भी चिपका है, आप देखिए पहले बिल्कुल भी नहीं तवे में चिपका है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से डोसा बनिएगा ना, हंड्रेड परसेंट आपके तवे में चिपकेगा नहीं और बहुत ही परफेक्ट डोसा बन के निकलेगा। फिर से वही काम करेंगे, थोड़ा सा तेल लगाएँगे, पानी का छींटा डालेंगे और एक कपड़े से पोंछ लेंगे। तो ये टेम्परेचर बिल्कुल लो हो जाता है। लो टेम्परेचर पे अगर हम बेटर को फैलाते हैं ना तो वो बिल्कुल भी चिपकता ही नहीं है। और ये आपको नॉन स्टिक तवा का कोई जरूरत नहीं है, आप सिंपल तवे पे, लोहे के तवे पर बहुत ही परफेक्ट डोसा बना के तैयार कर सकते हैं। चाहे वो मसाला डोसा हो, पनीर डोसा हो, पेपर डोसा हो, सबका रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर चुके हैं। नहीं विश्वास होता तो PRIYANKA DCV यूट्यूब चैनल पर जाके देख लीजिए। और आपको साथ बहुत जल्दी मूंगफली और नारियल का चटनी का भी वीडियो शेयर कर देंगे, जो अक्सर हम लोग डोसे पे खाना पसंद करते हैं। कितने लोग तो डोसे पे सांभर भी खाना पसंद करते हैं, तो सांभर का वीडियो पहले से ही मेरे चैनल पे अपलोड है। और ये देखिए फिर से दूसरा भी हम आपको डोसा बना के दिखा दे रहे हैं ताकि आपको बिल्कुल परफेक्ट तरीके से डोसा बनाना आ जाए। इस तरीके से हम पनीर को हाथ से कद्दूकस करके और चोखे में मिक्स कर दे रहे हैं। इस तरह से जो है ना बहुत ही अच्छा लगता है पनीर डोसा मसाला। और आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने PRIYANKA DCV यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नेक्स्ट कौन सा रेसिपी देख रहे हैं वो भी कमेंट करिएगा। और ये देख रहे हैं आप कितना प्यारा प्यारा कलर आया इस पे, तो इसी तरीके का हमें डोसा बनाना है। और इसी तरह से सारे डोसे को हम बना के तैयार कर लेते हैं। बहुत ही आसान तरीके से आप सारे डोसे बना सकते हैं और इतना फटाफट बनता है, बिल्कुल चिपकता नहीं है कि एक बार नहीं बार बार ये डोसा बनाइएगा। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम नारियल की चटनी और मूंगफली की चटनी के साथ डोसे को अपने सर्व कर लिए और देख सकते हैं आप कितना टेस्टी और यम्मी हमारा डोसा बना है, बिल्कुल क्रंची बना है, बहुत प्यारा कलर आया है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने PRIYANKA DCV यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नेक्स्ट कौन सा वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके बताइएगा।
जब आप लोग मुझे कमेंट करते हैं, पढ़ के बहुत ही अच्छा लगता है और आगे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो मुझे मोटिवेट करने के लिए कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मेरे चैनल पर डेली आपको रिव्यू वीडियो भी मिलता है तो रिव्यू वीडियो भी जाके देख सकते हैं। अगर अभी तक से नहीं देखे तो बाय।